क्या आप भी चाहते हैं कि सभी लोग आपको प्यार करें? क्या आप भी चाहते हैं कि सारे लोग आपसे दोस्ती करना चाहें? क्या आप भी चाहते हैं कि लोग आपके दीवाने बने, आपको सुनना चाहें, आपसे बातें करें, आपको दूसरों से ज़्यादा सम्मान और इज्जत दें? तो खुश हो जाइए, खुश हो जाइए, क्योंकि अभी मैं आपको आपकी पर्सनैलिटी बनाने का, आपके व्यक्तित्व में असीमित निखार लाने का कुछ आसान टिप्स बताऊंगा, कुछ आसान तरीके बताऊंगा जिसे अपनाकर आप अपने घर, अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने ऑफिस या आपके सोसाइटी में सारे लोगों का ध्यान आप अपनी तरफ आकर्षित कर सकोगे। इस दुनिया में हर व्यक्ति की एक खास पहचान होती है जो उसके व्यक्तित्व या उसकी पर्सनैलिटी की वजह से उसके अंदर होती है। इसलिए चाहे आप लड़का हो या लड़की, हर इंसान चाहता है कि वो आकर्षक हो, उसका प्रभाव अपने आसपास के सभी लोगों पर हो, वो अपने स्वभाव से, अपनी बातों से, अपने ड्रेसअप से हर एक व्यक्ति का ध्यान अपनी तरफ खींच सके। हर व्यक्ति चाहता है कि दूसरे लोग उसकी तारीफ करें, उसके बारे में अच्छे अच्छे शब्द इस्तेमाल करें और ऐसा सुनकर सबको अच्छा भी लगता है। ऐसा होने के लिए आपका व्यक्तित्व बहुत ही दमदार होना चाहिए और आप ऐसा दमदार पर्सनैलिटी कैसे बनाएं कि आपकी छाप लोगों के दिलो दिमाग पर हमेशा ही बनी रहे, इसके कुछ आसान टिप्स मैं आपको बता दूं। अभी आगे आपके व्यक्तित्व को निखारने के लिए जो मैं बताऊंगा, सबसे पहले तो आपको अपना पूरा ध्यान, अपना पूरा कंसंट्रेशन मेरी बातों पर रखना होगा, ताकि आप उसे अपने दिलो दिमाग से महसूस कर सको और अपने जीवन में रोज उसे अपना सको, उतार सको। Number 1, work on look. Personality निखारने के शानदार सफर का पहला काम है आपका अपना लुक। मेरा मतलब है आपका हुलिया। आप अपने हुलिया को, अपने लुक को आकर्षक कैसे बनाएं? आपका लुक ऐसा होना चाहिए कि पहली नज़र में जो देखे वो बस देखता ही रहे। वो कहते हैं ना, first impression is the last impression, मतलब पहली नज़र में, पहली मुलाकात में आप लोगों को पसंद आने चाहिए, तभी आगे आप लोगों के साथ रिलेशन डेवलप कर सकोगे। अभी आप सोच रहे होंगे कि अपना लुक निखारने के लिए, स्मार्ट और सुंदर दिखने के लिए महंगे महंगे कपड़े पहनने होंगे, महंगे महंगे जूते और एसेसरीज पहनने होंगे, पार्लर जाना होगा वगैरह वगैरह, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, सुंदरता तो सादगी में होती है, बाहरी दिखावों पर मत जाइए। आप जैसे हैं वैसे ही बहुत सुंदर हैं, आप कुदरती रूप से बहुत ही अच्छे हैं। बस एक काम करें, आपके पास जो भी ड्रेस है उसे हमेशा साफ रखें। अपने शरीर के रंग के अनुसार और अपने फिटनेस के हिसाब से अपने कपड़ों का इस्तेमाल करें। ज़्यादा ढीला, ज़्यादा टाइट कपड़े कभी ना पहने। अपने फिजिकल बॉडी के अनुसार फिटिंग कपड़े ही पहने।
गाढ़े और आंखों में चुभने वाले रंग के कपड़ों का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अपने बालों को हमेशा बनाएं और अपने जूतों को पॉलिश करें। ऐसा इसलिए क्योंकि इस दुनिया का यही फंडा है कि जो दिखता है वही बिकता है। Number 2, smart talk. अगर हमारी बोली, हमारा बात प्रभावपूर्ण है तो यह सबको अपनी तरफ आकर्षित करता है। वास्तव में बोलना, किसी से बात करना एक आर्ट है, एक कला है जो बड़े से बड़े, बिगड़े और मुश्किल कामों को आसान और सरल बना देती है। इसलिए अब ये सवाल आता है कि हम कैसे बोलें जो सुनने वालों पर जादू करे। हम कितना और कब बोलें कि लोग हमें सुनने के लिए हमारा इंतजार करें। सर, दमदार पर्सनैलिटी के लिए फिजिकल सुंदरता के साथ साथ इंटरनल सुंदरता भी बहुत जरूरी होती है। जरा सोचिए, कौवा और कोयल दोनों ही देखने में एक जैसे होते हैं, लेकिन जहां एक की आवाज़ सुनकर लोग सम्मोहित होते हैं, आकर्षित होते हैं, उसे बार बार सुनना चाहते हैं, तो वहीं दूसरे की आवाज़ सुनकर बच्चा, बूढ़ा और जवान हर कोई इरिटेट हो जाता है, चिढ़ जाता है। इसलिए लोगों को अपनी बातों से दीवाना बनाने के लिए बस इन छोटी छोटी बातों का ध्यान जरूर रखिए। फिर देखिए आपका जादू लोगों के ऊपर सिर चढ़कर कैसे बोलता है। लोगों से बातें करते वक्त अपनी आवाज़ की वॉल्यूम पर आप ध्यान जरूर दीजिएगा। ना तो जोर जोर से चिल्लाकर बात करना है और ना ही इतने धीमे बोलना है कि लोगों को आपको सुनने में तकलीफ हो। बोलते समय ज़्यादा जल्दीबाजी ना करें, आराम से धीरे धीरे बोलें ताकि सुनने वाला आपकी बातों को पूरी तरह सुन सके और समझ सके और आप में इंटरेस्ट लेने लगे। कब, कहाँ और कितना बोलना है, इस बात का ध्यान जरूर रखिए। ज़्यादातर आप शब्द का इस्तेमाल करिए, तुम और तू शब्द का इस्तेमाल करने से हमेशा ही बचें। शब्दों के उच्चारण पर विशेष ध्यान दीजिए और एक शब्द को बार बार रिपीट ना करें। और हाँ, सबसे प्रमुख और जरूरी बात, हमेशा नज़र से नज़र मिलाकर और चेहरे पर हल्की मुस्कान के साथ बात करें। नज़रें झुकाकर या फिर इधर उधर देखते हुए बात करने से बचें, क्योंकि ये आपके अंदर आत्मविश्वास की कमी को दिखलाता है। Number 3, body language. आपके पर्सनैलिटी में आपके बातों के साथ साथ आपकी बॉडी भी आपके बारे में बहुत कुछ कहती है। चलने समय और बैठने समय अपने पीठ और अपने सिर को सीधा रखें, ना तो झुककर चलें और ना ही झुककर बैठें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो लोग आपको निराश और हताश समझेंगे, आपके अंदर आत्मविश्वास की कमी देखेंगे। गंभीर रहें लेकिन घमंडी नहीं रहें। बात करने वक्त, किसी से मिलने वक्त अपने हाथ और पैर, अपने शारीरिक हाव भाव पर कंट्रोल रखिए। ज़्यादा किसी को बार बार टच करना या धक्के देकर बात करना अपने पैरों को हिलाना या फिर बैठने समय सामने वाले के सामने अपने पैरों को मोड़ कर रखना, ये आपकी असभ्यता और तानाशाही को दिखाता है। लोग आपसे प्यार और सम्मान चाहते हैं, इसलिए इन बॉडी लैंग्वेज पर आपको विशेष ध्यान देना है। Number 4, keep updated yourself. समय हर वक्त बदल रहा है, हर दिन आपके मोबाइल का लेटेस्ट वर्जन आ रहा है, गाड़ियों में नई मॉडल्स आ रही हैं, कंप्यूटर, टीवी, क्लोथेज, घर या ऑफिस का इंटीरियर और एक्सटीरियर, सब कुछ जो भी चीज़ें हम देख रहे हैं या इस्तेमाल कर रहे हैं समय के साथ अपडेट हो रहे हैं, एडवांस फीचर्स के साथ और नई क्वालिटी सभी में डेवलप हो रही है। वैसे ही आपको लाखों से अलग और यूनिक बनने के लिए, आपको अपनी पर्सनैलिटी को सबसे खास और सबसे बेहतर बनाने के लिए आपको भी अपडेटेड रहना होगा। आपको समय के साथ खुद का लेटेस्ट वर्जन बनना पड़ेगा और इसके लिए आप अपने ज्ञान को बढ़ाइए, अपने स्किल्स को डेवलप करिए, देश दुनिया और संसार में हो रहे बदलावों की जानकारी रखिए, बुक्स पढ़िए, करंट न्यूज़ से अपडेट रहिए, हर दिन अपने ईगो को डस्टबिन में फेंकिए और खुद को ज्ञान और नॉलेज से भरते रहिए। Number 5, positive attitude. जैसे पंचर टायर आपकी गाड़ी को तेजी से भगा नहीं सकती है, जैसे ब्रेक लगाकर आप एक्सेलेरेटर चाहे जितना भी बढ़ा दो आपकी गाड़ी आगे बढ़ नहीं सकती है, वैसे ही सकारात्मक सोच के बिना, उत्साह और एनर्जी के बिना, पॉजिटिव एटीट्यूड के बिना आप सफल और कामयाब नहीं हो सकते हो। और ये दुनिया भी उगते सूरज की पूजा करती है, डूबते सूरज को नहीं। सकारात्मक सोच वालों के साथ, पॉजिटिव और आशावादी लोगों के साथ हर कोई जुड़ना चाहता है, सब उनके पास रहना चाहते हैं। निगेटिव और मरियल प्रवृत्ति के लोगों से सभी लोग दूरी बना लेते हैं। पॉजिटिविटी आपके पर्सनैलिटी का एक गहना होता है, मतलब जब निगेटिविटी नहीं होगी तभी आपकी लाइफ सबसे सही होगी। आपका व्यक्तित्व एक गार्डन की तरह होता है। अपने गार्डन में आप जितने ही अच्छे अच्छे और सुंदर फूल खिलाएंगे, आपका पर्सनैलिटी, आपका व्यक्तित्व उतना ही खुशनुमा और अट्रैक्टिव होगा। उम्मीद करता हूं पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के इन टिप्स को अपनाकर आप अपने व्यक्तित्व में चार चांद लगाएंगे। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक के साथ एक शेयर जरूर करिएगा। अपना विचार आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताइए और हाँ, मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को भी बजा दीजिएगा।